नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का TV9 delhi ncr में। मैं हूं आपके साथ भावना शर्मा। 6 नवंबर है और आज रविवार का दिन रहेगा। इसी के साथ बैकुंठ चतुर्दशी की आप सबको बहुत शुभकामनाएं। तो बैकुंठ चतुर्दशी कार्तिक शुक्ल चतुर्दशी तिथि को ही मनाई जाती है। हर साल इस दिन भगवान श्री हरि भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, क्योंकि भगवान श्री हरि योग निद्रा से बाहर आने के बाद कार्तिक शुक्ल चतुर्दशी को भगवान शिव से मिलते हैं। शिव पुराण की कथा के अनुसार बैकुंठ चतुर्दशी के दिन ही भगवान शिव ने भगवान विष्णु को चक्र प्रदान किया था। बैकुंठ चतुर्दशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा निशीथ काल में करने से आपको शुभ फल मिलता है। निशीथ काल का मुहूर्त 6 नवंबर को इस बार रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू होगा, जो अगले दिन 7 नवंबर को आधी रात बारह बजकर सैंतीस मिनट तक रहने वाला है। इसी के साथ हम बात करेंगे अलग-अलग राशियों के अनुसार क्या खास उपाय आप कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं एरीज यानी कि मेष राशि। आज का दिन एरीज के लिए स्वास्थ्य संबंधी समस्या जो है वो परेशान कर सकती है। खासतौर पे एक आंख में एलर्जी, किसी तरह का कोई वायरल इन्फेक्शन आपको परेशान कर सकता है। स्किन एलर्जी से बचने की ज़रूरत है। आज गणेश भगवान की पूजा ज़रूर कीजिएगा। बुध आपका स्ट्रांग होगा। अत्यधिक व्यय होने की वजह से भी आज परेशानी हो सकती है। कोशिश कीजिएगा आप किसी भी तरह की कोई भी प्रयास कर रहे हैं उसमें आप चाहते हैं कि आपको सफलता मिले तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डालने की ज़रूरत है। आज जो आपके सिबलिंग्स हैं, जो भाई बहन हैं, उनका सहयोग मिलेगा। वैवाहिक जीवन जो है वो सामान्य रहेगा, लेकिन आपके जो शत्रु हैं वो खत्म हो सकते हैं या उन पर आप विजय प्राप्त करेंगे। कहीं ना कहीं पे राइवल्स या कॉम्पिटिटर्स खत्म होंगे। इसी के साथ साथ आज के दिन का उपाय क्या रहेगा, तो चतुर्दशी तिथि है, वैकुंठ चतुर्दशी है और आज भगवान शिव और भगवान विष्णु दोनों की ही पूजा खास रहती है। सुबह उठ करके शिवलिंग पर जल ज़रूर अर्पित करें, भगवान शिव के पंचाक्षरी मंत्र से उनका पूजन ज़रूर करें और संध्या काल के समय तुलसी में एक दीपक ज़रूर जलाएं। वृषभ राशि, आप लोगों के लिए आज अचानक से आर्थिक लाभ संभव है, यानी कि फाइनेंसेस जो हैं उसमें बढ़ोतरी नज़र आती है। पारिवारिक जीवन जो है वो बेहतर रहेगा। आज के दिन में आप हर तरह के लोगों के साथ कहीं ना कहीं पे सामाजिक दायरा बढ़ेगा, डील कर सकते हैं। आज कहीं ना कहीं पे अचानक से ऑल ऑफ अ सडन जो मेहमान है वो आपको विजिट कर सकते हैं। साथ ही में संतान के सहयोग से और कहीं ना कहीं पे उनके सपोर्ट से आपको लाभ हो सकता है। आज संतान पक्ष से जुड़ी हुई कोई चिंता उसका निवारण हो सकता है। फाइनेंसेस में बढ़ोतरी के लिए इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचा जा सकता है। वृषभ राशि वाले जो लोग हैं आज माँ लक्ष्मी का पूजन ज़रूर करें, क्योंकि आज भगवान विष्णु की पूजा भी खास होती है और ख़ास तौर पर क्योंकि भगवान विष्णु इसी महीने में जब योग निद्रा से जागते हैं देवउठनी एकादशी पर, तो उस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी दोनों का पूजन किया जाता है। तो इसीलिए आज के दिन में चतुर्दशी तिथि वाले दिन कोशिश कीजिएगा भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी का पूजन आप इस मंत्र से कर सकते हैं। ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। इस मंत्र की कमल गट्टे से एक माला का जाप आप ज़रूर करें। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे मिथुन राशि। आप लोगों के लिए आज आर्थिक स्थिरता बढ़ेगी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बढ़ रही है, अचानक से धन लाभ हो सकता है, अलग अलग सोर्सेज से आपको धन लाभ हो सकता है। स्वास्थ्य संबंधी छोटी मोटी समस्याएं जो हैं वो होने की संभावना बनती है, तो self medication is a big no. आज खुद से दवाइयाँ लेना उस पर रोक लगाइएगा। छोटी मोटी समस्या भी है उसके लिए भी डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन परामर्श ज़रूर कीजिएगा। आज गुस्से और अहंकार की वजह से कुछ परेशानियां आपके सामने आ सकती हैं, तो खुद को जितना हो सकता है खुद को संयमित रखने का प्रयास कीजिएगा। कार्यक्षेत्र में चीज़ें अनुकूल रहेंगी और ख़ास तौर पे नौकरी में बदलाव के बारे में सोचा जा सकता है। आप आज के दिन में जो भी अपनी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं अपने बच्चों को, उसे मार्गदर्शन के रूप में दीजिएगा। व्यर्थ के मुद्दों से खुद को दूरी बना करके रखने का प्रयास कीजिएगा। आज के दिन में जितना समय को बचाएंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। मिथुन राशि वाले जो लोग हैं, आप लोगों के लिए खास उपाय की बात करी जाए तो आज गणेश स्तुति का पाठ जरूर कीजिएगा और शिव परिवार की पूजा जरूर कीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं कर्क राशि। आज के दिन में किसी पुरानी समस्या को सुलझाने का प्रयास कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपके जो वरिष्ठ हैं आपसे खुश रहेंगे। आज के दिन में वित्तीय संपत्ति बढ़ती हुई नजर आती है। आपका पारिवारिक जीवन और ख़ास तौर पे सामाजिक जीवन में भी कहीं ना कहीं पे बढ़ोतरी होगी। वैवाहिक जीवन आपके लिए सामंजस्यपूर्ण रहेगा। छात्रों के लिए आज कुछ अच्छे अवसर आपको मिल सकते हैं और ख़ास तौर पर आपने जितनी मेहनत करी है उसके अकॉर्डिंगली आज आपको लाभ ज़रूर मिलेगा। अपने भाई बहनों के कारण आज लाभ हो सकता है, उनसे कुछ आइडियाज़ की वजह से या कहीं ना कहीं पे इम्प्लीमेंटेशन के बारे में सोचा जा सकता है। कर्क राशि वाले लोग ओम का चांट ज़रूर कीजिएगा और भगवान शिव के षडाक्षरी मंत्र यानी कि ओम नमः शिवाय के साथ शिवलिंग पर जल और साथ ही में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर के आप अर्पित जरूर कीजिएगा। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जो लोग हैं आप लोगों के लिए पारिवारिक समय अच्छा बीतेगा। सामाजिक दायरे में वृद्धि होती हुई नजर आती है और काफ़ी हद तक जिसकी वजह से आप सरकारी पक्ष में आपको फ़ायदा हो सकता है या फिर राजनीति में अगर करियर बनाना चाहते हैं तो वहाँ भी फ़ायदा होगा। मनोरंजन और आराम पर आज पैसा खर्च कर सकते हैं, लग्जरियस चीज़ों पर खर, पैसा खर्च हो सकता है। काम के मोर्चे पर आज खुद को सकारात्मक महसूस करेंगे। इसके अलावा स्वास्थ्य पर ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि मौसमी संक्रमण यानी कि सीजनल चेंजेस की वजह से इन्फेक्शंस होते हुए नजर आते हैं, तो इसलिए समय समय पर आप कोशिश करें अपनी फिटनेस का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, अपने खान पीन का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। सिंह राशि वाले लोगों के लिए विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना अच्छा रहेगा। कोशिश कीजिएगा तुलसी में एक दीपक ज़रूर चलाएं। कन्या राशि, आप लोगों के लिए आज लाभ हो सकता है, खासतौर पे नए साधन काम के बनते हुए नजर आते हैं। सुख सुविधाओं में वृद्धि हो सकती है। आपके वैवाहिक जीवन में मधुरता बढ़ेगी, आपस में स्टेबिलिटी बढ़ेगी, आपस में एक दूसरे के साथ मेलजोल बढ़ेगा। इसके अलावा कामकाज से जुड़े हुए जो मसले हैं वो हल हो सकते हैं। पारिवारिक जीवन में भी सौम्यता आएगी। आपके खर्चे लेकिन आज परेशानी का कारण बन सकते हैं, तो जो भी खर्च कर रहे हैं समझदारी के साथ कीजिएगा।
छात्रों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि आप बहुत फोकस्ड दिखाई दे रहे हैं। सामाजिक क्षेत्र में आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी और ख़ास तौर पे नेम फेम बढ़ेगा। जो लोग डिजिटल मार्केटिंग से जुड़े हुए हैं, कहीं ना कहीं पे सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं, आप लोगों के लिए भी काफ़ी हद तक आपकी लोकप्रियता बढ़ सकती है। कन्या राशि वाले जो लोग हैं, आज गणेश जी को मोदक का भोग ज़रूर लगाएं। इसके अलावा संध्या काल के समय भगवान विष्णु की मंत्रों की एक माला जाप ज़रूर कीजिएगा। आपको इस मंत्र का जाप करना है, ओम विष्णु प्रियाय नमः। इस मंत्र का जाप एक माला शाम के समय या रात्रि के समय ज़रूर करें। तुला राशि, आप लोगों के लिए आज अनावश्यक भागदौड़ रह सकती है जिसकी वजह से स्ट्रेसफुल महसूस करेंगे। कोई भी वाहन सावधानी से चलाइएगा। आज आँख या मुंह से संबंधित कोई समस्या आपको परेशान कर सकती है, तो कोशिश कीजिएगा किसी भी छोटी से छोटी परेशानी को भी आप हल्के में नहीं लें। अपने खर्च की प्रवृत्ति से आज दूर रहिएगा क्योंकि जितना खर्चा बढ़ेगा वो आपकी आर्थिक स्थिति को बिगाड़ देगा। जीवन साथी और व्यावसायिक साझेदारों के साथ आज आपके संबंध जो हैं उसमें एक सामंजस्य बनता हुआ नजर आता है। व्यावसायिक लाभ होने की संभावनाएं बन रही हैं। पारिवारिक मोर्चे पर भी आज का दिन बेहद खास रहेगा। तो कुल मिलाकर के तुला राशि वाले लोगों के लिए दिन की शुरुआत बहुत अच्छी है, एंडिंग बहुत अच्छा है। उपाय क्या करेंगे? आज शिव चालीसा का पाठ करना अच्छा रहेगा। वृश्चिक राशि, आप लोगों के लिए आज कोई शुभ समाचार, कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। इसके अलावा व्यावसायिक दृष्टिकोण से आज के दिन में स्थितियां पहले से बेहतर नजर आती हैं। कार्यक्षेत्र में आपके अधिकारों में वृद्धि हो सकती है, आपको प्रमोशन मिल सकता है। स्वास्थ्य का ध्यान रखने की कोशिश कीजिएगा क्योंकि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल परेशानियां जो हैं वो एक तरीके की बाधा बन सकती हैं। विवाहित जो जोड़े हैं यानी कि मैरिज लाइफ में संबंध और मजबूत होते हुए नजर आते हैं, आपके बीच में कंपैटिबिलिटी बढ़ेगी। धार्मिक कार्यों के ऊपर खर्च हो सकता है या फिर किसी धार्मिक यात्रा को लेकर के आप प्लानिंग कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर के दिन अच्छा है। वृश्चिक राशि वाले जो लोग हैं, आप लोग संध्या काल के समय बजरंग बाण का पाठ ज़रूर करें। इसके अलावा क्योंकि आज बैकुंठ चतुर्दशी भी है तो कोशिश करें पांच दीपक घर के अलग अलग कोनों में ज़रूर जलाएं। एक आपको घर के नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जलाना है जहां पर आपका पूजा स्थान है। दो दीपक घर के चौखट पर जलाने हैं, एक आपको अपने घर के रसोई घर में जलाना है और एक कोशिश कीजिएगा घर के टेरेस पर ज़रूर जलाएं। आगे बढ़ेंगे, धनु राशि की बात करते हैं। आप लोगों के लिए कामों में जो महत्वपूर्ण प्रगति है वो दिखाई देगी। इसके अलावा व्यवसाय में कुछ नया करने की योजना बना सकते हैं। आप कार्य क्षेत्र में कुछ सुखद अनुभवों से गुजर सकते हैं। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और ख़ास तौर पे आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा उसमें नज़र आता है। वैवाहिक जीवन आपके लिए अच्छा नज़र आता है। छात्रों के लिए भी ये समय बहुत बढ़िया रहेगा। तो कुल मिलाकर के दिन अच्छा है। धनु राशि वाले लोग आज के दिन में विष्णु चालीसा का पाठ ज़रूर करें।
मकर राशि, आप लोगों के लिए आज का दिन बहुत शानदार रहने वाला है, क्योंकि एफर्ट्स आपकी खास तौर पे आपको सफलता ज़रूर दिलाएंगी। आपके सभी कार्यों में आपको प्रगति मिलेगी, परिवार के मामलों में भी आपकी भागीदारी बढ़ेगी और कहीं ना कहीं पे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरी तरीके से निभाएंगे। वाणी से लोग प्रभावित हो सकते हैं, तो जो लोग एज अ स्पीकर कहीं पर कार्य करते हैं, खास तौर पे मीडिया लाइन से जुड़े हुए हैं या फिर कहीं ना कहीं पे शुक्र से संबंधित फील्ड से आप लोग जुड़े हुए हैं या फिर रचनात्मक कोई कार्य करते हैं, आप लोगों के लिए आज नेम फेम बढ़ सकता है। जीवन साथी और परिवार के सदस्यों के साथ आपके सम, संबंध जो हैं वो सामंजस्यपूर्ण रहेंगे, उनका साथ आपको मिलेगा। लेकिन आज अधिक खर्च से बचेगा, खासतौर पे ज़्यादा खर्च आपकी स्टेबिलिटी को बिगाड़ सकता है। मकर राशि वाले लोग जो हैं आज के दिन में कोशिश करें भगवान शिव के महामृत्युंजय मंत्र का जाप जरूर कीजिएगा, इससे हेल्थ इश्यूज खत्म होंगे। कुंभ राशि, आप लोगों के लिए आज स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें परेशान कर सकती हैं, जिसकी वजह से कई सारे कामों में डिलेज नजर आते हैं। आज वैवाहिक संघर्ष अगर कोई आ, करना पड़ रहा है तो वो समाप्त हो जाएगा। आपसी रिश्तों में मधुरता बढ़ेगी। किसी से किसी बात पर बहस करने से बचेगा। हर तरह की बहस और चर्चा से दूर रहना ही आज आपके लिए अच्छा है। खर्च की उपेक्षा कहीं ना कहीं पे आप देखेंगे कि आपका जो एक्सपेंसेस हैं आज वो बढ़ते हुए नज़र आते हैं, जिसकी वजह से आपका जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है वो बिगड़ सकती है। तो उसके लिए आपको करना ये होगा कि आप सेविंग्स पर आज ज़्यादा ध्यान दें। कुंभ राशि वाले जो लोग हैं आज तुलसी में एक दीपक ज़रूर जलाएं और तुलसी का एक पत्ता शालिग्राम जी पर ज़रूर अर्पित कीजिएगा। मीन राशि, आप लोगों के लिए पुरानी समस्याएं जो हैं उसका समाधान हो सकता है। आपको वैवाहिक जीवन से जुड़ी हुई कोई अच्छी खबर मिल सकती है। स्टूडेंट्स के लिए दिन सामान्य रहेगा। किसी भी इंसान पर आंख मूंद करके भरोसा नहीं कीजिएगा और अपने स्वभाव पर नियंत्रण रखना आज आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा मीन राशि वाले जो लोग हैं सुबह उठ करके सूर्यदेव की आराधना ज़रूर करें और ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ आज के लिए फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाज़त, जुड़े रहिए चैनल के साथ। नमस्कार।
दिल्ली एनसीआर की हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें अपना पसंदीदा channel TV9 Delhi NCR. साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक। फेसबुक पर हमें सर्च करें at the rate TV nine Delhi N C R. वहीं ट्विटर पर हमें फॉलो करें at the rate TV nine Delhi N C R पर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करने के लिए सर्च करें at the rate TV nine Delhi N C R.